नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 432 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में इसे हम लोग 70 की स्पीड में लिखेंगे, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे। अगर आप इसके पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप से जुड़ने के लिए इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वहां से ज्वाइन करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो सीधे आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team सर्च करके भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। बीते 7 सालों में करीब 4.5 करोड़ फर्जी राशन कार्डों की पहचान किया जाना सार्वजनिक वितरण प्रणाली में व्याप्त भ्रष्टाचार की कहानी ही बयान करता है। ये फर्जी राशन कार्ड यह भी बता रहे हैं कि अपात्र लोगों द्वारा किस तरह पात्र लोगों के अधिकारों पर डाका डाला जा रहा था। इतनी बड़ी संख्या में फर्जी राशन कार्डों की पहचान तकनीक के इस्तेमाल और विशेषकर उन्हें आधार कार्ड से जोड़े जाने की प्रक्रिया से ही संभव हुई। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि इस प्रक्रिया को अपनाए जाने का कैसा विरोध किया गया था। यह सवाल उठना स्वाभाविक है कि कहीं यह विरोध इसलिए तो नहीं किया जा रहा था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जरिए गरीबों को सस्ते दाम पर दिए जाने वाले अनाज की बंदरबाट होती रहे।
सच्चाई जो भी हो, यह एक तथ्य है कि कई राज्य सरकारों ने राशन कार्डों को आधार से जोड़े जाने की प्रक्रिया को गति देने में सहायक बनने के बजाय इस पर जोर दिया जाए कि ऐसा करने से बचा जाए। यह तो गनीमत रही कि सुप्रीम कोर्ट ने कल्याणकारी योजनाओं को आधार से जोड़े जाने को सही ठहराया, अन्यथा कुछ लोगों का बस चलता तो यह भी नहीं हो पाता। वास्तव में ऐसे ही लोगों के कारण सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार नहीं हो पा रहा था। यदि मोदी सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार के लिए प्रतिबद्धता नहीं दिखाई होती तो शायद वह आज भी तमाम खामियों और भ्रष्टाचार से ग्रस्त होती। इस प्रणाली के तहत करीब 80 करोड़ राशन कार्ड धारकों को कहीं कम दाम पर अनाज उपलब्ध कराया जाता है। केंद्र सरकार ने हाल में एक देश एक राशन कार्ड योजना इस उद्देश्य से शुरू की है कि गरीब लोग देश के किसी भी हिस्से में सस्ते दाम पर अनाज हासिल कर सकें, लेकिन कोई नहीं जानता कि सभी राज्य सरकारों इस योजना को अपनाने के लिए तत्परता क्यों नहीं दिखा रही हैं। एक ऐसे समय जब कोरोना संकट के कारण तमाम लोग शहरों से अपने गांव घर लौटने को मजबूर हुए हैं, तब इसका कोई औचित्य नहीं कि कुछ राज्य इस योजना को लागू करने में हीला हवाली का परिचय दें। समझना कठिन है कि गरीबों के हितों की चिंता में दुबले होते रहने वाले राजनीतिक दल यह सुनिश्चित करना जरूरी क्यों नहीं समझ रहे कि जन कल्याण की एक जरूरी योजना पूरे देश में जल्द से जल्द लागू हो। अच्छा होगा कि उन्हें यह भी समझ आ जाए कि जन कल्याणकारी योजनाओं के साथ साथ अन्य सरकारी कामकाज में तकनीक का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने का एक कारगर उपाय है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। बीते सात सालों में करीब साढ़े चार करोड़ फर्जी राशन कार्डों की पहचान किया जाना सार्वजनिक वितरण प्रणाली में व्याप्त भ्रष्टाचार की कहानी ही बयान करता है। ये फर्जी राशन कार्ड यह भी बता रहे हैं कि अपात्र लोगों द्वारा किस तरह पात्र लोगों के अधिकारों पर डाका डाला जा रहा था। इतनी बड़ी संख्या में फर्जी राशन कार्डों की पहचान तकनीक के इस्तेमाल और विशेषकर उन्हें आधार कार्ड से जोड़े जाने की प्रक्रिया से ही संभव हुई। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि इस प्रक्रिया को अपनाए जाने का कैसा विरोध किया गया था। यह सवाल उठना स्वाभाविक है कि कहीं यह विरोध इसलिए तो नहीं किया जा रहा था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जरिए गरीबों को सस्ते दाम पर दिए जाने वाले अनाज की बंदरबाट होती रहे। सच्चाई जो भी हो, यह एक तथ्य है कि कई राज्य सरकारों ने राशन कार्डों को आधार से जोड़े जाने की प्रक्रिया को गति देने में सहायक बनने के बजाय इस पर जोर दिया कि ऐसा करने से बचा जाए। यह तो गनीमत रही कि सुप्रीम कोर्ट ने कल्याणकारी योजनाओं को आधार से जोड़े जाने को सही ठहराया, अन्यथा कुछ लोगों का बस चलता तो यह भी नहीं हो पाता। वास्तव में ऐसे ही लोगों के कारण सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार नहीं हो पा रहा था। यदि मोदी सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार के लिए प्रतिबद्धता नहीं दिखाई होती तो शायद वह आज भी तमाम खामियों और भ्रष्टाचार से ग्रस्त होती। इस प्रणाली के तहत करीब 80 करोड़ राशन कार्ड धारकों को कहीं कम दाम पर अनाज उपलब्ध कराया जाता है। केंद्र सरकार ने हाल में एक देश एक राशन कार्ड योजना इस उद्देश्य से शुरू की है कि गरीब लोग देश के किसी भी हिस्से में सस्ते दाम पर अनाज हासिल कर सकें, लेकिन कोई नहीं जानता कि सभी राज्य सरकारों इस योजना को अपनाने के लिए तत्परता क्यों नहीं दिखा रही हैं। एक ऐसे समय जब कोरोना संकट के कारण तमाम लोग शहरों से अपने गांव-घर लौटने को मजबूर हुए हैं, तब इसका कोई औचित्य नहीं कि कुछ राज्य इस योजना को लागू करने में हीला हवाली का परिचय दें। समझना कठिन है कि गरीबों के हितों की चिंता में दुबले होते रहने वाले राजनीतिक दल यह सुनिश्चित करना ज़रूरी क्यों नहीं समझ रहे कि जन कल्याण की एक जरूरी योजना पूरे देश में जल्द से जल्द लागू हो। अच्छा होगा कि उन्हें यह भी समझ आ जाए कि जन कल्याणकारी योजनाओं के साथ साथ अन्य सरकारी कामकाज में तकनीक का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने का एक कारगर उपाय है। स्टॉप। दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।